दोस्तों, हम अपने आसपास की चीज़ों, पेड़ पौधों व जीव जंतुओं से बहुत कुछ सीख सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम ऐसे ही कुछ जंतुओं के जीवन शैली से सबक लेंगे, जो हमें जीवन में सफल होने या जीवन को बेहतर बनाने में मदद करेंगे। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल का कोई भी वीडियो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं ईगल्स के बारे में। ईगल या बाज को यूँ ही पक्षियों का राजा नहीं कहा जाता। इसके पीछे साहस व संघर्ष की कहानी है। बाज अन्य पक्षियों के मुकाबले ज़्यादा ऊंचाइयों पर उड़ते हैं। इससे हम यह सबक ले सकते हैं कि हमें अपना लक्ष्य हमेशा बड़ा या ऊँचा रखना चाहिए, क्योंकि जितना बड़ा लक्ष्य होगा, जीत उतनी ही शानदार होगी। अन्य पक्षी ज़्यादा ऊंचाई पर उड़ने की नहीं सोचते, इसलिए वे उड़ भी नहीं पाते। जैसे एक स्टूडेंट लक्ष्य बनाता है कि मुझे इस साल 95 परसेंट लाना है और वह उसके लिए मेहनत करता है। वहीं एक स्टूडेंट सोचता है कि मैं फ़र्स्ट डिवीज़न से पास हो जाऊँ तो बहुत बड़ी बात है। जब दोनों का रिज़ल्ट आएगा तो आप ही बताइए क्या होगा। अगर पहले स्टूडेंट का 95 नहीं भी आता तो फिर भी वह दूसरे से आगे ही रहेगा। वहीं दूसरा स्टूडेंट शायद ही फ़र्स्ट डिवीज़न ला पाएगा। तो लक्ष्य हमेशा बड़ा रखो। बाज हज़ारों मीटर की ऊंचाई पर उड़ते हैं, फिर भी ज़मीन पर स्थित जंतु या अपने शिकार पर नज़र रखते हैं, उन पर अपना फोकस बनाए रखते हैं। उसी प्रकार हमें भी अपने लक्ष्य पर फोकस बनाए रखना है, चाहे हमारा लक्ष्य कितना भी दूर क्यों न हो। बाज अपने से भारी जीव शिकार करता है। इससे सबक मिलता है कि हमें भी कर्म या मेहनत करने से कभी डरना या घबराना नहीं है। कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम हो, हमें उससे लड़ने का साहस होना चाहिए। जब तूफ़ान आता है तो सभी पक्षी छुप जाते हैं, लेकिन बाज ऊंचाइयों पर उड़ने लगते हैं। उसी प्रकार हमारे लाइफ में भी जब चैलेंजेस और प्रॉब्लम्स आते हैं तो हमें छुपना या भागना नहीं है, बल्कि उसका सामना करना है। उनको दिखा देना है कि चैलेंजेस कितना भी बड़ा हो, हमारे जिद के आगे कुछ भी नहीं। जब बाज अपने बच्चों को उड़ना सिखाते हैं तो वे अपने बच्चों को हवा में ऊंचाइयों पर ले जाते हैं और उन्हें छोड़ देते हैं। उनका बच्चा गिर रहा होता है, अपने पंखों को खोलने की कोशिश करता है। ऐसा बाज बार बार करते हैं और वह बच्चा एक दिन उड़ना सीख जाता है। वहीं अगर बाज अपने बच्चों को घोंसले में बिठाकर उनको खाना खिलाता रहे तो उनका बच्चा कभी अपने दम पर उड़ना या शिकार करना नहीं सीख पाएगा। इसी प्रकार हमें भी अपने कंफर्ट जोन में पड़े नहीं रहना है। अगर जीवन में कुछ हासिल करना है, ऊँचा उड़ना है तो खुद को चैलेंजेस देना होगा, संघर्ष करना होगा। अगर जीवन में परेशानी या संघर्ष आए तो दुखी मत होना, क्योंकि हमें मज़बूत बनाते हैं। जब बाज की उम्र लगभग 40 साल की होती है तो उसके पंख कमज़ोर हो जाते हैं, उसका चोंच सामने से मुड़ जाता है, जिससे शिकार करना कठिन हो जाता है। अब उसके पास दो रास्ते होते हैं। पहला कि वह अब जीने की उम्मीद छोड़ दे और धीरे धीरे अपना दम तोड़ दे, या दूसरा रास्ता, वह दुनिया को बता दे कि वह हार मानने के लिए नहीं बना और अपने जिद, जुनून व मेहनत से एक बार फिर बाउंस बैक करे। और बाज चुनता है दूसरा रास्ता, वह ऊंची चट्टानों पर चला जाता है और अपने चोंच को पत्थर से मार मार कर तोड़ देता है। अपने नाखून व पंखों के साथ भी वह ऐसा करता है। फिर इंतजार करता है नए पंख व चोंच आने का और वह एक बार फिर आसमान पर राज करता है। इसी प्रकार हमारे जीवन में भी बहुत से प्रॉब्लम्स आते हैं। हमारे पास भी दो रास्ते होते हैं, पहला हम हार मान जाएं या दूसरा बाउंस बैक करें। कई लोग हार मान जाते हैं, यहाँ तक कि वे सुसाइड तक कर लेते हैं, लेकिन वहीं कई लोग हाथ पैर कट जाने के बाद भी हार नहीं मानते और दुनिया को दिखा देते हैं कि हमारी जीत के आगे प्रॉब्लम्स की कोई औकात नहीं। इसे कहते हैं eagle mentality. अब हम बात करते हैं Lion mentality के बारे में। एक Lion की सोच कैसी होती है? आपने कभी गौर किया है कि शेर को जंगल का राजा क्यों कहते हैं? ना तो वह जंगल का सबसे लंबा जीव है, ना तो वह जंगल का सबसे बड़ा जीव है, ना तो वह जंगल का सबसे भारी जीव है और ना ही जंगल का सबसे चालाक जीव है। फिर भी उसे किंग ऑफ जंगल क्यों कहते हैं? उसे जंगल का राजा कहा जाता है उसके एटीट्यूड की वजह से, उसके कॉन्फिडेंस की वजह से, उसके डेयर, साहस, हिम्मत की वजह से। एक शेर अपने से कई गुना भारी जीव हाथी को देखता है तो वह सोचता है कि यह मेरा शिकार है, जबकि हाथी उसे कुचल सकता है। फिर भी हाथी सोचता है कि यह मुझे मार डालेगा, क्योंकि Lion का एटीट्यूड ही ऐसा है। उसी प्रकार हमारा भी एटीट्यूड होना चाहिए। हमारे सामने कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम हो, मैं इसे खत्म कर दूंगा। इससे हमें यह भी सीखने को मिलता है कि लक्ष्य कितना भी बड़ा हो, हमारा एटीट्यूड ऐसा होना चाहिए कि मैं इसे हासिल कर लूंगा। शेर जब शिकार करता है तो वह दो कदम पीछे चलता है और फिर पूरी ताकत के साथ हमला करता है। इसके बावजूद भी जरूरी नहीं कि वह एक बार में ही सफल हो जाए, वह कई बार असफल भी होता है, लेकिन वह कभी हार मानकर बैठ नहीं जाता कि मैं अब शिकार नहीं कर सकता, बल्कि वह तब तक कोशिश करता है जब तक शिकार को हासिल नहीं कर लेता। इसी प्रकार हमें भी सफलता के रास्ते में हार का सामना करना पड़े तो दुखी नहीं होना है, ना ही हार मानना है, बल्कि अपनी पूरी ताकत से अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ना है और उसे हासिल करना है। लक्ष्य को तब तक नहीं छोड़ना है जब तक वह हासिल नहीं हो जाता। अब हम बात करते हैं कि एक बच्चे से हम क्या सीख सकते हैं। अभी तक आपने सुना होगा कि बच्चे को सिखाना। आज हम एक बच्चे से सीखेंगे जीवन के सबक। आपने बच्चों को देखा होगा कि वो अपने फीलिंग्स को छुपा कर या दबा कर नहीं रखते। उन्हें रोना आता है तो वो रोने लगते हैं, खुशी होती है तो हंसने लगते हैं। उसी प्रकार हमें भी अपनी भावनाओं को दबा कर नहीं रखना है। साइकोलॉजिस्ट भी कहते हैं कि फीलिंग्स को मन में दबा कर रखने से स्ट्रेस, डिप्रेशन और कई प्रकार के मानसिक विकार उत्पन्न होते हैं। एक बच्चे में जानने की या सीखने की तीव्र इच्छा होती है। वह कोई भी नई चीज देखता है तो उसके बारे में जानने की कोशिश करता है, सवाल करता है कि यह क्या है। उसी प्रकार हमारे अंदर भी जिज्ञासा होना चाहिए, लेकिन पता नहीं क्यों जब हम बड़े हो जाते हैं तो हमारी जानने की या सीखने की इच्छा कमजोर हो जाती है। जिज्ञासा हमें जीवन में सफलता हासिल करने या जीवन को बेहतर बनाने में मदद करता है। बच्चे छोटी छोटी बातों पर खुश हो जाते हैं और ज्यादातर समय खुश ही रहते हैं। उनका मन शांत व संतुष्ट होता है। ओवर थिंकिंग, स्ट्रेस या डिप्रेशन से वे कोसों दूर होते हैं। हमें भी इन सबसे दूर रहना है, जितना ज्यादा हो सके खुश रहने की कोशिश करना है।
बच्चों का शरीर ज़्यादा एक्टिव होता है, जिससे उनका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग रहता है, उन्हें आलस कम आता है। हमें भी अपने शरीर को एक्टिव रखना चाहिए। इसके लिए हम योगा, एक्सरसाइज कर सकते हैं या किसी स्पोर्ट्स को अपनी हॉबी बना सकते हैं। इससे हम हेल्दी और स्ट्रांग रहेंगे। बच्चे बहुत जिद्दी होते हैं, खिलौने या किसी चीज़ के लिए वो खाना पीना तक छोड़ देते हैं। हमें भी इसी प्रकार जिद्दी होना चाहिए, लेकिन ध्यान रहे, जिद अच्छी चीज़ों के लिए सही है। अच्छी चीज़ों के लिए जिद करें,
जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं।
सफल होने के लिए जिद करें, खुश रहने के लिए जिद करें, दूसरों की मदद करने के लिए जिद करें, तो जिद्दी होना अच्छा है। और भी बहुत कुछ हम एक बच्चे से सीख सकते हैं। अगर आपको कोई सबक पता है जो हम बच्चों से सीख सकते हैं तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। और इसी प्रकार की बेहतरीन लाइफ चेंजिंग और मोटिवेशनल वीडियोस देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।